इकोनॉमिक्स जैसा कि एक डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट है, या यूँ कह लीजिए टेक्निकल सब्जेक्ट है, पर इसमें मैंने इसको आसान बनाने का कार्य किया है। देखिए टैक्सेशन टैक्सेशन एक टेक्निकल चीज़ तो है समझने में, पर उसको मैंने थोड़ा सा आसान करने का कोशिश किया है। आप कमेंट करके बताएँ कि आपको यह प्रयास कैसा लगा। फर्स्ट टैक्स टैक्स को आप इस तरीके से ले सकते हैं is a mode of income redistribution. Income को रीडिस्ट्रीब्यूट करने का काम करता है, दोबारा से बांटने का काम करता है। सपोज दो व्यक्ति हैं ए और बी, ए की इनकम टेन थाउजेंड है, बी की इनकम ट्वेंटी थाउजेंड है और उस पर उनको दस परसेंट का टैक्स देना पड़ता है। तो ए के पास फिर नाइन थाउजेंड बचता है और बी के पास एटीन थाउजेंड बचता है। उन दोनों के इनकम में नाइन थाउजेंड का फ़र्क आ गया। पर यह फ़र्क पहले कितना था? पहले यह फ़र्क टेन थाउजेंड था, दस हज़ार और बीस हज़ार। तो इस तरीके से इनकम को रिडिस्ट्रीब्यूट करने का काम टैक्सेशन के थ्रू हो सकता है। फिर टैक्सेशन का एक और कंजम्पशन साइड से रिडिस्ट्रीब्यूशन होता है कि जैसे अगर कोई रिच पर्सन है, वो गवर्नमेंट सर्विस नहीं लेता है, पर वो टैक्स तो पे करता है। और इस तरीके से एक पुअर पर्सन होता है जो कम टैक्स पे करता है या नहीं के बराबर टैक्स पे करता है या सिर्फ इनडायरेक्ट टैक्स पे करता है, पर वह गवर्नमेंट सर्विस लेता है। तो यहाँ पे कंजम्पशन साइड से रिडिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है इनकम का। अब उसके बाद डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स समझते हैं। डायरेक्ट टैक्स एक उसका इंसिडेंस और इम्पैक्ट दोनों एक ही पॉइंट पे होता है, यानी सेम पर्सन पे होता है और सेम पर्सन ऐसा बोल सकते हैं। और इनडायरेक्ट टैक्स है कि इम्पैक्ट उसका कंज्यूम जो अल्टीमेट कंज्यूमर है उसके ऊपर पड़ता है, पर उसका इंसिडेंस ऐसे शो होता है कि हाँ ये जो सेलर है या डिस्ट्रीब्यूटर है उसके ऊपर पड़ रहा है, पर अल्टीमेटली वो कंजम्पशन साइड में पे कर कंज्यूमर को सॉरी कंज्यूमर को पे करना होता है। फिर डायरेक्ट टैक्स में <clears throat> आपका इनकम टैक्स टीडीएस, जो कि अगर पैन नहीं है लगा हुआ तो टीडीएस देना होता है, वो इनकम टैक्स ही है एक तरह से। Interest tax, wealth tax, capital gains tax या सीजीटी बोलते हैं जिसको, जैसे लैंड पे, बॉन्ड पे, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ वगैरह पे, या फिर डिबेंचर्स हो गए, या उस पर जो टैक्स पे करना होता है, या कोई भी एसेट आप बेचते हैं उसमें जो कैपिटल गेन होता है उस पर जो टैक्स लगता है वो कैपिटल गेन्स टैक्स है। फिर सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है, ये जो शेयर मार्केट से रिलेटेड है। मैट मिनिमम अल्टरनेट टैक्स है जो कि कॉरपोरेट या फिर बिजनेस हाउसेज जो होते हैं उनको देना होता है, जो लगभग मैट लगभग एटीन परसेंट था। फिर कॉरपोरेट टैक्स है जो कि एक कॉरपोरेट इनकम टैक्स है जो उनको प्रॉफिट होता है उसमें गवर्नमेंट को देना होता है। फिर इनडायरेक्ट टैक्स में आप आ जाइए, सेल्स टैक्स की बात कर लेते हैं।
सेल्स टैक्स में आप देखिए, सेल्स टैक्स है, सर्विस टैक्स है, ऑक्ट्रोई है। ऑक्ट्रोई जो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाने में लगता है, और सेल्स टैक्स जो कि एक हम किसी भी जो प्रोडक्शन साइड पे लगता है, अगर कोई भी कोई भी कमोडिटी है उसको आप प्रोड्यूस कर रहे हैं तो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं तो उस पर लगता है। कस्टम्स एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है उस पर लगता है। और एक्साइज सॉरी सेल्स टैक्स जो है आपका वो आ, किसी जो किसी चीज़ को बेचने में सेलिंग के साइड पे लगता है और एक्साइज लगता है आपका मैन्युफैक्चरिंग पे, कस्टम्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे लगता है। फिर टैक्सेशन तीन तरह से तरीके का होता है, आप कह सकते हैं प्रोग्रेसिव टैक्सेशन, रिग्रेसिव टैक्सेशन और प्रोपोर्शनल टैक्सेशन। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है कि अगर इनकम बढ़ते जाता है, जैसे जैसे स्लैब बढ़ता है वैसे वैसे टैक्सेशन का रेट भी बढ़ता है। जैसे अपने इंडिया में आप देख लीजिए टैक्सेशन का स्लैब है, हालाँकि ये वर्ल्ड का फेवरेट टैक्सेशन मेथड है प्रोग्रेसिव टैक्सेशन, और ये प्रो पुअर है। रिग्रेसिव टैक्सेशन की बात कीजिए, रिग्रेसिव टैक्सेशन में जैसे जैसे इनकम बढ़ता है वैसे वैसे टैक्स घटता है। ये एक प्रो रिच हो गया और एंटी पुअर कह सकते हैं इसको। प्रोपोर्शनल टैक्सेशन, हर टैक्सेशन एक तरीके से प्रोपोर्शनल टैक्सेशन होता है, क्योंकि अगर आप प्रोग्रेसिव टैक्सेशन की बात करें तो ये एक समय तक बढ़ते बढ़ते हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। रिग्रेसिव की बात करेंगे तो एक समय तक घटते घटते ज़ीरो हो जाएगा। तो इसको प्रोपोर्शनल बनाना पड़ता है। इस तरीके से अब टैक्सेशन का क्राइटेरिया आप देखिए, जो पाँच क्राइटेरिया हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्राइटेरिया क्राइटेरिया कहने का मतलब है कि आपका फेयरनेस होना चाहिए टैक्सेशन में, पब्लिक को फेयर सिस्टम्स लगना चाहिए। फिर इफ़िशियंसी होना चाहिए टैक्सेशन में, यानी कि उसका कलेक्शन का कॉस्ट लिस्ट होना चाहिए। और डबल डिविडेंड, डबल डिविडेंड कहने से मतलब है कि अगर आप पॉल्यूशन पे टैक्स लगाते हैं या सिगरेट पे टैक्स लगाते हैं तो एक वो जो कंज्यूमर को डिस्करेज तो करता है कि वो उस चीज़ को कम करे, और दूसरा उससे टैक्स कलेक्शन होता है जो कि किसी और जो कि पब्लिक गुड्स पे यूज़ किया जा सकता है। तो इसी को डबल डिविडेंड बोलते हैं, यानी दोनों साइड से फ़ायदा हो रहा है इसमें। एडमिनिस्ट्रेटिव सिंप्लिसिटी होना चाहिए, और ये जो करप्शन को कम भी करता है। ये चेलिया कमेटी के रिकमेंडेशन पे हुआ था। फ्लेक्सिबिलिटी तो होनी ही चाहिए, जैसे आप आए दिन देखते हैं जीएसटी के रेट में कम या ज़्यादा किया जाता है, तो फ्लेक्सिबिलिटी एक होता है। फिर ट्रांसपेरेंसी की बात कीजिए, ट्रांसपेरेंसी तो हंड्रेड परसेंट होना ही चाहिए, किसी भी गवर्नमेंट या इवन प्राइवेट में भी ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, चाहे वह कोई भी सिस्टम हो, एक ट्रांसपेरेंट होना बहुत ज़रूरी होता है। टैक्सेशन को हम आगे भी कंटिन्यू करेंगे, फ़िलहाल इसको यहीं पे रखते हैं। आगे आप सपोर्ट कीजिए तो मैं और भी इसको कंटिन्यू करूँगा। Thank you friends.